हेलो दोस्तों, मैं KesariNandan एक्सप्लेन करने वाला हूँ जुजुत्सु काइसेन का थर्ड एपिसोड। तो अब तक हमने देखा कि रिको को, जो कि स्टार प्लाज्मा वेसल है, उसे लेने के लिए gojo और गेतो आए हैं, पर वहीं उसके स्कूल में toji फुशिगुरो की वजह से कई गुंडे रिको के पीछे पड़ जाते हैं और gojo रिको को उनसे बचाता है। अब आगे रिको को एक फ़ोन पे एक मैसेज आता है कि उसकी केयर टेकर को किसी ने किडनैप कर लिया। gojo कहता है ये सब मेरी ही गलती है जो वो मिसातो को अकेले ही छोड़ आया। उसे लगा था कि उनके दुश्मन सिर्फ रिको के पीछे ही रहेंगे और किसी केयर टेकर को तो इतनी इम्पोर्टेंस नहीं देंगे। gojo प्लान बनाता है कि वो मिसातो को बचाने के लिए रिको की जगह किसी और लड़की को ले जाएगा और उसे बचा लाएगा। रिको जिद करती है कि वो भी उनके साथ जाएगी। gojo कहता है अगर कुछ अनहोनी होती है तो हम तुम्हें पीछे ही छोड़ देंगे। वो लोग ओकिनावा, जो कि जापान में ही जगह है, वहाँ पहुँच जाते हैं और मिसातो को बचा लेते हैं और उसके बाद वो लोग बीच पे चले जाते हैं और मस्ती करने लगते हैं। मिसातो पूछती है तुम लोग यहाँ फ्लाइट से आए हो? गेतो बताता है कि gojo ने फ्लाइट में हर एक पैसेंजर को अच्छी तरह चेक किया था और उसने भी अपना कर्ज वाला ड्रैगन बाहर निगरानी पे लगा रखा था। पर गेतो को ये नहीं समझ आता कि किडनैपर ने ओकिनावा को ही क्यों चुना। मिसातो कहती है शायद से वो हमारा टाइम वेस्ट करना चाहते थे ताकि रिको टाइम पे जुजुत्सु हाई ना पहुंच पाए। गेतो कहता है अगर उनका यही प्लान होता तो वो हमें ऐसी जगह पे बुलाते जहां ट्रांसपोर्ट के साधन मिलने मुश्किल होते। वो कहती है शायद एयरपोर्ट को हाईजैक करना भी उनका कोई प्लान हो सकता है हमें यहाँ फंसाने के लिए। गेतो ने पहले ही हेल्प के लिए दो फर्स्ट ग्रेड स्टूडेंट को बुला लिया था जो एयरपोर्ट की निगरानी कर रहे थे। गेतो gojo को कहता है चलो वापस जाने का टाइम हो गया, जिसे सुन रिको काफ़ी दुखी हो जाती है क्योंकि उसे यहाँ बहुत मज़ा आ रहा था। gojo उसे देख कहता है कोई बात नहीं, हम कल चले जाएंगे। गेतो को gojo की फिक्र थी क्योंकि वो दो दिन से रिको पर नज़र रख रहा था और अपनी कर्स टेक्निक को यूज़ कर रहा था, ना तो वो दो दिन से सोया। वहाँ रिको उनके साथ ओकिनावा घूमती है और एक एक्वेरियम भी जाती है। ऐसे करते हुए वो अगले दिन जुजुत्सु हाई पहुंच जाते हैं। जुजुत्सु हाई बैरियर के अंदर पहुंचते ही वो रिलैक्स करने लगते हैं। तभी पीछे से कोई gojo पे तलवार से हमला कर देता है। वो toji फुशिगुरो ही होता है। gojo कहता है क्या हम पहले मिल चुके हैं? वो कहता है हाँ, पर मैं भी तुम्हारी तरह लोगों के नाम जल्दी भूल जाता हूँ। gojo को उसने बचपन में देखा था क्योंकि सातोरू gojo gojo क्लैन में पैदा हुआ एक लौता ऐसा लड़का था जो सिक्स आई और इन्फिनिटी पावर के साथ पैदा हुआ था और उसकी चर्चा दूर दूर तक थी। gojo अपनी इन्फिनिटी पावर से toji फुशिगुरो को उड़ाकर अपने से दूर कर देता है।
और गेतो अपने कर्स को निकालता है और उसे निगल जाता है। gojo ठीक था क्योंकि उसका वार उसके वाइटल ऑर्गन तक नहीं पहुंच पाया था। gojo गेतो से कहता है कि वो रिको का ध्यान रखे जब तक वो toji फुशिगुरो को निपटाएगा और वो रिको को टेंगन के पास ले जाए। फुशिगुरो उस कर्स का पेट फाड़ कर बाहर निकल आता है। gojo देखता है कि फुशिगुरो के साथ एक कर्स भी है जो उसके साथ पहले नहीं था और उसकी तलवार भी पहले वाली तलवार से अलग थी जिससे उसने gojo पे वार किया था। gojo कहता है, रिको पे लगा इनाम तो पहले से ही हट गया है, अब तुम उसके पीछे क्यों पड़े हो? वो कहता है, वो इनाम उसने ही रखा था। दरअसल ये सब प्लान gojo को थकाने के लिए बनाया था ताकि वो अपनी ताकत को पूरी तरह इस्तेमाल ना कर पाए। gojo उस पर अपनी टेक्निक से हमला करता है पर वो काफ़ी तेज उससे बच निकलता है, जिसे देख gojo भी हैरान था। toji फुशिगुरो के पास कोई कर्स एनर्जी नहीं थी, पर उसके बदले में उसके पास ताकत और बिजली जैसी रफ्तार थी। gojo का हमला उस पर बार बार नाकाम हो रहा था। gojo उसे डिटेक्ट नहीं कर पा रहा था क्योंकि उसमें कोई कर्स एनर्जी ही नहीं थी। इसलिए gojo अपनी ब्लू टेक्निक का मैक्सिमम पावर से यूज़ करता है और सारी बिल्डिंग्स को तबाह कर देता है ताकि कोई छुपने की जगह ना बच सके। तभी बहुत सारी फ्लाई हेड्स उसे चारों ओर से घेर लेती हैं। फ्लाई हेड्स दिखने में मक्खी जैसी होती हैं और काफ़ी कमज़ोर कर्स होती हैं। ये शायद फुशिगुरो के साथ जो जो कर्स था उसके पेट से ही निकली थी। gojo पहले सोचता है कि वो इनके बीच ही छुपा होगा और वो उन्हें ख़त्म करने के लिए अपनी ब्लू टेक्निक का यूज़ करने ही लगा था। तभी उसका ध्यान जाता है कि शायद से तोजी रिको के पीछे चला गया होगा उसे मारने के लिए। तभी gojo का ध्यान हटने की वजह से पीछे से तोजी अपने special curse tool inverted spear of heaven, जो किसी भी कर्स टेक्निक को एक बार में ही ख़त्म कर सकता है, उससे gojo की इन्फिनिटी शील्ड को चीरता सीधा उसके गर्दन पे वार करता है और गर्दन को चीरता हुआ उसके पैर तक पहुंच जाता है और अपने दूसरे हाथ में पड़े चाकू से उसके सर पे वार कर देता है, जिससे gojo का खेल वहीं ख़त्म हो जाता है। वहीं गेतो रिको के साथ बेसमेंट में पहुंच जाता है। केयर टेकर उनके साथ आगे तक नहीं जा सकती थी, इसलिए वो एक दूसरे को वहां से अलविदा करते हैं और आगे बढ़ने लगते हैं और वहां पहुंच जाते हैं जहां टेंगन का इलाका यानी टेरिटरी शुरू होती है। गेतो उसे बताता है कि तुम्हें यहाँ से आगे जाना होगा और टेंगन तुम्हें अपने बैरियर में ले लेगा जब तक टेंगन तुम्हारी बॉडी को ऑब्जॉर्ब ना कर ले। गेतो कहता है, पर तुम चाहो तो हम वापस भी जा सकते हैं। वो बताता है, gojo और गेतो ने इस बारे में पहले ही डिसाइड कर लिया था और उसके लिए वो टेंगन से भी लड़ने को तैयार थे। वैसे भी वो जुजुत्सु हाई के स्ट्रॉन्गेस्ट स्टूडेंट थे।
रीको रोते हुए बताती है कि वो पहले से जानती थी कि वो स्पेशल है, पर वो सच में अपने दोस्तों के साथ वक्त बिताना चाहती है और एक नॉर्मल लाइफ जीना चाहती है। गेतो कहता है, रिको चलो वापस घर चलते हैं। तभी पीछे से कोई रिको पे गोली मारता है और रिको वहीं मर जाती है। वो गोली toji फुशिगुरो ने ही चलाई थी। गेतो कहता है, तुम अंदर कैसे आ पाए? वो कहता है, सातोरू ने मुझे रोकने की कोशिश की तो मैंने उसे वहीं ख़त्म कर दिया। गेतो अपने सबसे खतरनाक दो कर्स को बाहर निकालता है और कहता है, ऐसा है तो तू भी मर। इस तरह ये एपिसोड यहीं ख़त्म हो जाता है।